हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technical education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यूपी बोर्ड प्रवेश पत्र को ऑनलाइन डाउनलोड कैसे करते हैं, क्योंकि मेरे पास कई लोगों के कमेंट भी आए थे कि यूपी बोर्ड का जो प्रवेश पत्र होता है उसे ऑनलाइन कैसे डाउनलोड किया जाता है, तो वही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ कि जो यूपी बोर्ड का admit card है इसे स्टूडेंट घर बैठे ऑनलाइन नहीं डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि ऑनलाइन डाउनलोड करने का तरीका है, लेकिन जो है विद्यालय की यूज़र आईडी और पासवर्ड के बगैर नहीं डाउनलोड हो पाएगा। तो आपके टीचर्स जो हैं online admit card जो है प्रवेश पत्र आपका कैसे डाउनलोड करते हैं उसके बारे में आपको बता दूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपके एडमिट कार्ड में जो भी आपकी शैक्षिक डिटेल होती है, जैसे आपका नाम हो गया, माता का नाम हो गया, पिता का नाम हो गया, साथ ही आपका रोल नंबर हो गया, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सारी चीज़ें यानी कि आपके सभी शैक्षिक विवरण चेक करने का एक लिंक जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की वेबसाइट पे एक्टिवेट किया जाएगा। हालांकि अभी वो एक्टिवेट नहीं हुआ है, जैसे एक्टिवेट हो जाएगा हम आपको बता देंगे। वहाँ पे जो है अपनी डिटेल डाल के आप जो है अपने एडमिट कार्ड की डिटेल को वहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपके एडमिट कार्ड में जो भी डिटेल होती है आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि एडमिट कार्ड जो है यानी प्रवेश पत्र को आपके जो अध्यापक हैं वो कैसे डाउनलोड करते हैं। तो उसके लिए क्या करना है कि आपको माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज की इस वेबसाइट पे आना होगा। उसके बाद ये जो थ्री लाइनिंग दिख रही है इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं होम लॉगिन बोर्ड का ऑप्शन है, तो आपको जो है लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कई ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जो आपके अध्यापक हैं यहाँ पे क्लिक करते हैं विद्यालय लॉगिन पे। उसके बाद में विद्यालय लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में उनसे यहाँ पे जो है विद्यालय की आईडी और पासवर्ड मांगी जाती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यूजर आईडी में वो विद्यालय की आईडी पड़ेगी और पासवर्ड में पासवर्ड। साथ ही यहाँ पे जो नीचे दिया गया है सुरक्षा कोड में D H B four two seven, तो सेम इसी चीज़ को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पे लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद में जब भी जितने भी कहने का मतलब जब भी आपका प्रवेश पत्र आ जाएगा बोर्ड की तरफ से, जितने भी स्टूडेंट होंगे सभी की डिटेल वहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद में यहाँ से आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लिया जाएगा। admit card download करने के बाद में जब तक कि उस पर जो है प्रिंसिपल के हस्ताक्षर और स्कूल की मुहर, आपके कॉलेज की मुहर नहीं लग जाती है, तब तक आपका जो प्रवेश पत्र है वो मान्य नहीं होता है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you.